Hello everyone, welcome back to Vishesh classes. आज जो हम लेक्चर करेंगे वो हम करेंगे agriculture marketing process पे। Agriculture marketing क्या होता है और इसके फंक्शंस क्या होते हैं वो हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं, तो अगर आपने वो वीडियोस नहीं देखी हैं तो उनका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और ये सब मैं rural marketing से करा रही हूँ, तो अगर आपने rural marketing की वीडियोस भी नहीं देखी हैं तो उसका लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, ठीक है। अ, तो हम काफ़ी सिलेबस कवर कर चुके हैं और अगर कोई ऐसा सब्जेक्ट है या कोई ऐसा टॉपिक है जो आप चाहते हैं कि मैं जल्दी कवर कराऊं तो प्लीज़ मुझे कमेंट बॉक्स में बताएं। और अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब my channel, क्योंकि यार बहुत मोटिवेशन मिलता है जब कोई सब्सक्राइब करता है, क्योंकि व्यूज़ तो हैं पर सब्सक्राइबर नहीं है, तो प्लीज़ प्लीज़ सब्सक्राइब करें यार। अम, तो ठीक है, शुरू करते हैं। फर्स्ट जो आता है कि जो agriculture marketing process है उसमें क्या है कि कुछ सीरीज़ ऑफ एक्टिविटीज़ हैं जो हम डिस्कस करेंगे, ठीक है। अ, सामान बनने से मतलब गुड्स बनने से लेके कंजप्शन तक। मैं यहाँ पे अगर आपको गुड्स बोल रही हूँ तो आप समझना कि कोई भी एग्रीकल्चर सामान है, ठीक है, एग्रीकल्चर का कोई सामान है। तो here is a general overview of key steps, ठीक है। अ, और जो ये मैं करा रही हूँ ये मैंने चैट जीपीटी से लिया है, तो आप भी नॉर्मल अगर टाइप करोगे agriculture marketing process तो आपको वहाँ से ये मिल जाएगा। तो फर्स्ट जो स्टेप है वो है प्रोडक्शन। तो प्रोडक्शन क्या है, देखो सबसे पहले क्या होगा, आप अपने, अ, एग्रीकल्चर प्रोडक्ट को बनाओगे ना, कोई भी, या तो crops है, livestock है या फिर कोई और, और फार्म प्रोड्यूस है, तो जो यहाँ पे फार्मर है वो अ, अ, अलग अलग टेक्निक लगाता है, टेक्नोलॉजी लगाता है और उनको ग्रो करता है, ठीक है। नेक्स्ट आता है Harvesting. जब एक बार क्रॉप और livestock maturity तक पहुँच जाते हैं फिर उसको मतलब कि हाँ अब ये बन गए हैं तो हम उनको हार्वेस्ट कर लेते हैं। हार्वेस्ट में क्या होता है कि आप crops को इकट्ठा करते हो एक और उसको आगे प्रोसेसिंग और distribution के लिए भेजते हो, ठीक है। नेक्स्ट आता है grading एंड Sorting. देखो grading क्या होता है, अ, अब मान लो आपने खाद कैसा डाला था, ठीक है, उसके बेस पे अब quality भी तो उसी वाइज होगी ना। अब आते हैं ना अलग अलग तरह के चावल भी आते हैं, अलग अलग तरह के गेहूँ भी आते हैं, तो बोलते हैं यार इसकी quality अलग है, इसकी quality अलग है, तो वहाँ पे हम उसको क्या लेके चलते हैं, grading एंड Sorting पे, ठीक है। तो जब हार्वेस्ट हो जाएगा तो जो आपके एग्रीकल्चर प्रोडक्ट हैं उनको हम ग्रेड करते हैं और सॉर्ट करते हैं कुछ वेरियस क्राइटेरियाज पे, जैसे कि उसका size क्या है, उसकी quality कैसी है, उसका अपीयरेंस कैसा है। तो ये आप आपको हेल्प करेंगे कैटेगराइज करने में products for different market and consumer preference. मतलब कि अब कहीं पे प्रेफरेंस है कि यार quality ठीक ठीक भी चल जाएगी और कहीं पे प्रेफरेंस है कि quality अच्छी चाहिए, तो वो उसको उसके हिसाब से सॉर्ट कर लेते हैं। मतलब पहले ग्रेड किया कि यार ये ए quality के हैं, ये बी quality के हैं, ये सी, मतलब मैं एग्जांपल ले रही हूँ कि, अ, इस, इस तरह से उन्होंने ग्रेड कर लिया, फिर उनको उसी ग्रेड वाइज उन्होंने सॉर्ट कर लिया, ठीक है। तो उसके बाद क्या आता है, Packaging. Packaging देखो अब क्या है कि एग्रीकल्चर प्रोडक्ट्स अब क्या होंगे, पैकेज करने, पैक करें हैं हमको, ताकि अगर हमको ट्रांसपोर्टेशन या Storage के लिए रख रहे हैं तो वो प्रोटेक्ट रहें, ठीक है। तो Packaging बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है मार्केट में, क्योंकि ये क्या करता है कि उसके विजुअल अपीयरेंस बढ़ाता है, ठीक है, और ज़्यादा इन्फॉर्मेशन देता है अबाउट the contents.
फिर आता है ट्रांसपोर्टेशन। अब देखो आपने स्टोर भी कर लिया, अब कहीं पे उसको भेजना है, मान लो कि दिल्ली से आपको एमपी भेजना है, कहीं पे एमपी से दिल्ली आना है, या कहीं से भी जहाँ से प्रोडक्शन प्रोडक्शन हो रही थी उससे कंजप्शन एरिया पे हमें भेजना है, तो वो किसके थ्रू कर सकते हैं हम, ट्रांसपोर्ट के थ्रू। तो ट्रांसपोर्ट भी एक बहुत क्रिटिकल स्टेप है marketing process में। जो आपका एफिशिएंट ट्रांसपोर्ट है वो इंश्योर करेगा कि यार प्रोडक्ट अच्छे से आपके डेस्टिनेशन पर पहुंच गया और टाइम पे पहुंच गया और quality भी वही मेंटेन है, ठीक है। नेक्स्ट आता है Storage. अब देखो जहाँ पे गया है, अब ये तो है नहीं कि उन्होंने डायरेक्टली होलसेलर के पास अगर आप लेके गए, ये तो है नहीं कि डायरेक्टली रिटेलर को बेच दिया, वो कहीं ना कहीं स्टोर तो कराएगा ना उसको। तो जो Storage फैसिलिटी है वो भी बहुत एसेंशियल है ताकि हम प्रिजर्व कर सकें एग्रीकल्चर प्रोडक्ट की quality. अब प्रॉपर Storage क्या होता है कि अगर आपने प्रॉपर Storage कराया तो देखो तो ख़राब भी नहीं होगा, पेस्ट भी कंट्रोल करने में हेल्प करेगा, फ्रेशनेस भी रहेगी। तो Storage बहुत ज़रूरी है। और वैसे भी देखो सीजनल वेरिएशंस होते हैं, अब कुछ crops ऐसी हैं कि जो सर्दियों में ही उगती हैं, कुछ ऐसी हैं जो गर्मियों में ही उगती हैं, या कुछ ऐसी हैं जो और किसी सीज़न में उगती हैं। तो उसी हिसाब से हमें स्टोर भी करके रखना चाहिए ताकि हम पूरे पूरे साल उनको चला सकें। क्योंकि यार कुछ ऐसा है ना एरिया कि कहीं पे गर्मी है तो कहीं पे उस टाइम पे ठंड भी है, तो उसके लिए हम उनको स्टोर करके रखते हैं और ट्रांसपोर्ट के थ्रू एक प्लेस से दूसरे प्लेस पे भिजवा सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट आता है मार्केट इन्फॉर्मेशन। अब जो फार्मर या अदर स्टेक होल्डर हैं उनको इन्फॉर्मेशन चाहिए मार्केट कंडीशंस के बारे में कि भाई प्राइस क्या चल रहा है, डिमांड क्या है और कंज्यूमर की प्रेफरेंस क्या है। तो उसकी हेल्प से वो क्या करते हैं, अपना डिसीजन बनाते हैं कि कहाँ पे उनको वो एग्रीकल्चर प्रोडक्ट बेचना है, ठीक है। फिर आता है मार्केट एक्सेस। अब क्या होता है कि फार्मर्स अपने प्रोडक्ट डायरेक्टली बेच तो सकते हैं कंज्यूमर को या लोकल मार्केट के थ्रू, या कुछ इंटरमीडिएटर होते हैं जैसे कि आड़त की दुकान हो गई, हमने बहुत सुना भी होगा अपने लोकल में भी कि होलसेलर या रिटेलर के थ्रू भी वो बेचते हैं। सो जो एक्सेसिबिलिटी है मार्केट और चॉइस ऑफ distribution वो डिपेंड करता है कि वो लोकेशन कैसी है वहाँ की, वो इनका इनका इंफ्रास्ट्रक्चर कैसा है या फिर नेचर क्या है प्रोडक्ट का, ठीक है। सो, अब आता है प्राइस डिटर्मिनेशन। तो प्राइस डिटर्मिनेशन क्या कहता है कि जो प्राइस है एग्रीकल्चर उसके, तो वो कैसे, जैसे सप्लाई और डिमांड पे है, quality पे है, मार्केट की कंडीशन क्या है और उस पर ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट क्या लगे हैं, तो वो फार्मर और बायर्स दोनों इस इन फैक्टर्स के बेस पे अपना प्राइस नेगोशिएट कर लेते हैं। फिर आता है प्रमोशन एंड marketing चैनल। तो marketing यहाँ पे अब क्या दिखाती है कि आप अपने एग्रीकल्चर प्रोडक्ट को प्रमोट कैसे कर रहे हो ताकि लोगों को पता चले कि हाँ यार आप ये बेच बेच रहे हो। सबसे अच्छा एग्जांपल मैं आपको देती हूँ आशीर्वाद आटा का, ठीक है। तो बहुत सारे marketing चैनल हैं जिसमें आप एडवर्टाइज़ भी कर सकते हो, प्रमोशन भी कर सकते हो, ब्रांडिंग भी कर सकते हो, ताकि आपका प्रोडक्ट ज़्यादा विजिबल हो और अपील लगे, मतलब अपील हो मार्केट में, अपीलिंग लगे, ठीक है, कि भी हाँ मैं ख़रीदूँ, मतलब कंज्यूमर ख़रीदे ऐसा लगे, ठीक है। तो ये ये भी एक बहुत इंपॉर्टेंट स्टेप है। नेक्स्ट आता है कंज्यूमर परचेज। अब देखो जब सब कुछ हो गया, प्राइस भी डिटरमाइन हो गया, मतलब सामान से लेके कंजप्शन एरिया तक आ गया, अब सब प्राइस भी नेगोशिएट हो चुका है, सब हो चुका है, तो अब किसकी बारी आती है, कंज्यूमर के ख़रीदने की। तो जो फाइनल स्टेप है यहाँ पे वो क्या है, कंज्यूमर परचेज करेगा आपके एग्रीकल्चर प्रोडक्ट, या तो फार्मर से डायरेक्ट या फिर लोकल मार्केट से या फिर रिटेल आउटलेट से, ठीक है। तो कंज्यूमर प्रेफरेंस जो प्राइसिंग और प्रोडक्ट quality है वो आपके उस पर परचेजिंग डिसीजन उस पर डिपेंड करता है। सो नेक्स्ट आपका आता है फीडबैक लूप। तो जो agriculture marketing process है उसमें आ, मतलब वो क्या होता है, फीडबैक लूप भी इंक्लूड करती है, जहाँ पे जो आपको इन्फॉर्मेशन है कि कंज्यूमर की क्या है, रिटेलर की क्या है, मतलब कि कैसे उन्होंने प्रोडक्शन और मार्केटिंग स्ट्रेटेजी अप्लाई किया है या फिर जो भी अदर एस्पेक्ट्स हैं, तो वो आपको उसमें हेल्प करेगी कि यार कि आ, मैं क्या चेंजेस कर सकती हूँ नेक्स्ट टाइम अपने उसमें, ठीक है। सो I hope आपको ये समझ में आया होगा कि कुछ नहीं है कि आ, बहुत ईजी ईजी स्टेप हैं सबसे कि एक सामान बनने से लेके सामान बेचने तक का पूरा प्रोसेस क्या रहता है वो हमने यहाँ पे डिस्कस किया है बेस्ड ऑन एग्रीकल्चर, ठीक है। सो ये आ, ये प्रोसेस डिपेंड भी करता है कि एग्रीकल्चर का प्रोडक्ट क्या है, मार्केट की मार्केट में क्या चल रहा है और रीजनल फैक्टर्स भी क्या है। मतलब अब अगर हम रूल, क्योंकि rural marketing में अगर रूरल की बात करें तो यार वहाँ पे मोस्टली उनका ऑक्यूपेशन ही क्या है, एग्रीकल्चर है, वो अपनी खेती के थ्रू ही कमाते हैं। तो ये सारा आपको एक रूरल एरिया के कंटेक्स्ट में करके ही उसमें लिखना है, ठीक है। सो I hope आपको समझ में आया होगा। अगर कोई अगर कोई पॉइंट है जिसमें डाउट है या कुछ है तो प्लीज़ मुझे कमेंट बॉक्स में बताएं। अगर आपको वीडियो भी अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक करें और सब्सक्राइब करें और शेयर ज़रूर करें अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ जो भी एग्ज़ाम दे रहे हैं, क्योंकि मुझे पता है कि ये यार इतना ही है कि आप एग्ज़ाम दे रहे हो तो आपको समझ में आना चाहिए। अगर आप आगे फील्ड में जाओगे तो आप अच्छे से समझ जाओगे, पर फिर भी एक बेसिक अंडरस्टैंडिंग के लिए आपके लिए मोर देन इनफ है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.